दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को Bihari Media की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, कोरोना संकट में नीतीश कैबिनेट का बड़ा निर्णय, गांवों में एम्बुलेंस खरीद पर दो लाख का अनुदान। जी हां, कोरोना के दूसरे लहर के कारण ग्रामीण क्षेत्रों में संक्रमण तेजी से बढ़ा है। संक्रमित व्यक्तियों के इलाज के लिए स्वास्थ्य केंद्रों तक परिवहन की व्यवस्था उपलब्ध होना आवश्यक है। वर्तमान परिस्थिति में ग्रामीण क्षेत्रों में एम्बुलेंस की उपलब्धता को बढ़ाया जाना आवश्यक है ताकि संक्रमित व्यक्तियों को स्वास्थ्य केंद्रों तक पहुंचाया जा सके। इसको लेकर मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना के अंतर्गत एम्बुलेंस को मान्यता देते हुए प्रति प्रखंड दो लाभुकों को एम्बुलेंस के क्रय मूल्य का 50 प्रतिशत अधिकतम दो लाख अनुदान भुगतान की स्वीकृति दी गई है। अगली बड़ी खबर, नीतीश कैबिनेट में तेरह एजेंडों पर लगी मुहर, गांव-गांव में होगी एमबीबीएस डॉक्टर की तैनाती, गरीबों को दो महीने मुफ्त अनाज। जी हां, मुख्य सचिवालय में चल रही नीतीश कैबिनेट की बैठक में तेरह एजेंडों पर मुहर लगी है। कोरोना संक्रमण को देखते हुए बिहार सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। नीतीश सरकार ने बिहार के हर एक गांव में डॉक्टर की तैनाती करने का बड़ा निर्णय लिया है। मंगलवार को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में हुई मंत्रिपरिषद की इस अहम बैठक में तेरह एजेंडों पर मुहर लगी। आपको बता दें कि नीतीश सरकार ने कोविड टीकाकरण को लेकर एक हजार करोड़ रुपए जारी किए गए हैं।
आपकी है।
लॉकडाउन के कारण गरीबों को काफी परेशानी हो रही है। ऐसे में सरकार ने गरीबों को मुफ्त अनाज उपलब्ध कराने के लिए एक सौ सत्रह करोड़ की मंजूरी दी है। सरकार के इस फैसले के कारण प्रदेश के करीब आठ करोड़ इकहत्तर लाख गरीबों को मुफ्त अनाज का लाभ मिलेगा। गौरतलब हो कि सीएम नीतीश ने राशन कार्ड धारकों को मई और जून महीने में मुफ्त अनाज देने का ऐलान किया था। इसके अलावा नीतीश सरकार ने शिक्षकों के वेतन की मंजूरी दे दी है। सरकार ने पौने तीन लाख शिक्षकों के वेतन भुगतान के लिए सत्रह सौ सोलह करोड़ रुपए की मंजूरी दी है। बिहार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने बताया कि समग्र शिक्षा अभियान के तहत शिक्षकों के वेतन में राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों की हिस्सेदारी होती है। सरकार के इस फैसले के बाद अब शिक्षकों के लगभग दो महीने का बकाया वेतन का भुगतान तुरंत हो जाएगा। बड़ी खबर, अब एक राज्य से दूसरे राज्य जाने के लिए कोरोना टेस्ट जरूरी नहीं, स्वास्थ्य मंत्रालय की नई गाइडलाइन जारी। जी हाँ, देश में कोरोना संक्रमण का आंकड़ा अभी इक्कीस प्रतिशत है, लेकिन देश में कोरोना संक्रमण के मामलों में गिरावट आई है और राज्यवार आंकड़ा देखें तो मामलों में गिरावट साफ नजर आती है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कल यह स्पष्ट किया है कि एक राज्य से दूसरे राज्य के लिए कोरोना की आरटीपीसीआर टेस्ट की जरूरत नहीं है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से कल यह कहा गया है कि कोरोना के मामले 18 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में घटे हैं। वहीं 13 राज्यों में एक लाख से अधिक कोरोना के एक्टिव केस हैं। बिहार में युद्ध स्तर पर चलेगा कोरोना टीकाकरण का अभियान, अब स्कूल और कॉलेज में भी बनेगा वैक्सीनेशन सेंटर। जी हां, वैश्विक महामारी कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए कोविड टीकाकरण अभियान को तेज किया जा रहा है। अब 18 से 44 वर्ष तक के लाभार्थियों का टीकाकरण किया जा रहा है। इसी कड़ी में स्वास्थ्य विभाग ने स्कूल व कॉलेज में टीकाकरण केंद्र बनाने का निर्णय लिया है। इस संबंध में राज्य स्वास्थ्य समिति के कार्यपालक निदेशक मनोज कुमार ने पत्र जारी करके आवश्यक दिशा निर्देश दिया है। जारी पत्र में कहा गया है कि कोविड 19 वैश्विक महामारी से सुरक्षा प्रदान करने के उद्देश्य से 18 से 44 वर्ष आयु वर्ग के सभी लाभार्थियों का सरकारी स्वास्थ्य संस्थान में निःशुल्क टीकाकरण कराया जा रहा है। इस आयु वर्ग के लाभार्थियों की अत्यधिक संख्या को देखते हुए टीकाकरण सत्र स्थल को कोविड 19 की जांच एवं उपचार किए जा रहे स्वास्थ्य संस्थान परिसर से अलग रखे जाने का निर्णय लिया गया है। टीकाकरण पूर्व से संचालित स्वास्थ्य संस्थानों से अलग सरकारी स्कूल, कॉलेज आदि में आयोजित किया जाना है। बड़ी खबर, पप्पू यादव पर और कसा शिकंजा, 32 साल पुराने किडनैपिंग व हत्या के मामले में गिरफ्तार। जी हां, पूर्व सांसद और जन अधिकार पार्टी के मुखिया पप्पू यादव पर लगातार शिकंजा कसा जा रहा है। अब पप्पू यादव को 32 साल पुराने किडनैपिंग और हत्या के मामले में गिरफ्तार कर लिया गया है। मधेपुरा में दर्ज मामले में गिरफ्तारी की गई है। इसके लिए वहां से टीम पहुंची थी। इससे पहले मंगलवार सुबह पीएमसीएच के कोविड वार्ड में जाने के बाद पप्पू यादव को गिरफ्तार किया गया था। पटना में मंदिर स्थित आवास से पुलिस ने पप्पू यादव को गिरफ्तार किया था। पुलिस ने उन पर बगैर अनुमति घूमने, सरकारी कार्य में बाधा डालने और लॉकडाउन के नियमों का उल्लंघन करने का आरोप लगाया था। दूसरी तरफ पप्पू यादव की गिरफ्तारी को जीतन राम मांझी ने बताया मानवता के लिए खतरा, माले ने भी की निंदा। जी हां, पूर्व मुख्यमंत्री व हम प्रमुख जीतन राम मांझी ने पप्पू यादव की गिरफ्तारी को लेकर कड़ी प्रतिक्रिया व्यक्त की है। मांझी ने ट्वीट करते हुए लिखा कि कोई जनप्रतिनिधि अगर दिन रात जनता की सेवा करे और उसके एवज में उसे गिरफ्तार किया जाए, ऐसी घटना मानवता के लिए खतरनाक है। ऐसे मामलों की पहले न्यायिक जांच के बाद ही कोई कार्रवाई होनी चाहिए। यदि ऐसा नहीं होता है तो जन आक्रोश होना लाजमी है। वहीं माले के राज्य सचिव कुणाल ने पप्पू यादव की गिरफ्तारी की निंदा करते हुए कहा कि कोरोना के दौर में राज्य सरकार खुद फेल है, लेकिन जो कुछ लोग मरीजों की सेवा में उतरे हैं उन्हें भी परेशान किया जा रहा है। तो वहीं पप्पू यादव की गिरफ्तारी पर मांझी के बाद नीतीश के मंत्री सहनी भी नाराज, कांग्रेस भी हुई मुखर। जी हां, विकासशील इंसान पार्टी के अध्यक्ष और प्रदेश के पशु एवं मत्स्य विभाग के मंत्री मुकेश सहनी ने जाप के अध्यक्ष पप्पू यादव की गिरफ्तारी को गलत ठहराया है।
सहनी ने मंगलवार को ट्वीट करके इस पर अपनी तीखी प्रतिक्रिया दी है। मुकेश सहनी ने कहा कि जनता की सेवा ही धर्म होना चाहिए। सरकार को जनप्रतिनिधि, सामाजिक संस्था एवं कार्यकर्ता को आम जन की मदद के लिए प्रेरित करना चाहिए। उन्होंने कहा कि जनप्रतिनिधि को भी कोरोना गाइडलाइन का सख्ती से पालन करना चाहिए। सहनी ने कहा कि ऐसे समय में सेवा में लगे जाप अध्यक्ष पप्पू यादव को गिरफ्तार करना असंवेदनशील है। अगली बड़ी खबर, बासठ दिन में पहली बार ठीक होने वाले लोगों की संख्या नए मरीजों से ज्यादा, एक्टिव केस में भी कमी। जी हाँ, बासठ दिन बाद ऐसा हुआ है जब नए मरीजों से ज्यादा मरीजों ने महामारी को मात दी है। इससे पहले 9 मार्च को सत्रह हजार आठ सौ तिहत्तर कोरोना पॉजिटिव मरीज की पहचान हुई थी और बीस हजार छह सौ तैंतालीस लोग ठीक हुए थे। इसके अलावा यह भी राहत की खबर है कि सोमवार को मिले नए संक्रमित की संख्या पिछले पंद्रह दिन में सबसे कम है। इससे पहले 26 अप्रैल को तीन लाख उन्नीस हजार नए केस सामने आए थे। हालांकि पिछले 24 घंटे में तीन हजार आठ सौ सतहत्तर लोगों ने इस महामारी से जान गंवाई है। अगली बड़ी खबर, बिहार में मिले 10,920 नए कोरोना मरीज, एक दिन में बहत्तर मरीजों की मौत, पटना में 1702 नए केस। जी हाँ, बिहार में कोरोना संक्रमण की रफ्तार थोड़ी धीमी हुई है। प्रदेश में लगातार नौवें दिन पॉजिटिविटी रेट नीचे गिरा है। मंगलवार यानी कि पिछले 24 घंटे में राज्य सरकार की ओर से जारी ताजा आंकड़े के मुताबिक एक लाख दस हजार इकहत्तर लोगों की जांच में कुल 10,920 लोग पॉजिटिव मिले हैं, जबकि पिछले 24 घंटे में बहत्तर लोगों की मौत हुई है। रोज की तरह पटना में सबसे ज्यादा 1745 नए मामले सामने आए हैं। इसके अलावा 9 जिले ऐसे हैं जहां 500 से अधिक मामले सामने आए हैं। समस्तीपुर में सात सौ बिरासी, पूर्णिया में पाँच सौ नवासी, बेगूसराय में पाँच सौ ग्यारह, वैशाली में चार सौ तिरानवे, मुजफ्फरपुर में चार सौ बावन, मधुबनी में चार सौ पैंतीस, पश्चिमी चंपारण में चार सौ बयालीस, औरंगाबाद में चार सौ तीस और गया में चार सौ पाँच कोरोना के मामले सामने आए हैं। पुणे और मुंबई से बिहार के जिलों के बीच चलेगी स्पेशल ट्रेनें, दानापुर, दरभंगा और भागलपुर के लिए तैयारी। जी हां, यात्रियों की अतिरिक्त भीड़ को कम करने के लिए पुणे से दानापुर, दरभंगा और भागलपुर के लिए स्पेशल ट्रेन चलाई जाएगी। पूर्व मध्य रेल ने इन ट्रेनों के संबंध में सूचना जारी कर दी है। आपको बता दें कि पुणे दानापुर पुणे स्पेशल ट्रेन का परिचालन 10 मई, 14 मई और 17 मई को होगा। वहीं दानापुर से यह ट्रेन 15 मई और 18 मई को होगा। तो वहीं गाड़ी संख्या जीरो वन ट्रिपल थ्री और zero one double three four Pune Darbhanga Pune special train का परिचालन 13 मई को चलाई जाएगी, जबकि दरभंगा से यह ट्रेन 15 मई को खुलेगी। इसके अलावा पुणे से भागलपुर के बीच स्पेशल ट्रेन का परिचालन किया जाएगा। गाड़ी संख्या zero one double three five, zero one double three six Pune Bhagalpur Pune special train का परिचालन यात्रियों की अतिरिक्त भीड़ को कम करने के लिए किया जा रहा है। पुणे से ट्रेन 16 मई को, जबकि भागलपुर से यह ट्रेन 18 मई को खुलेगी। और फिर गाड़ी संख्या zero one three six one, zero one three six two Chhatrapati Shivaji Maharaj terminal Danapur Chhatrapati Shivaji Maharaj terminal superfast special train का परिचालन किया जाएगा। यह ट्रेन छत्रपति शिवाजी से 13 मई और 20 मई को खुलेगी, जबकि दानापुर से यह ट्रेन 14 मई और 21 मई को खुलेगी। कोरोना महामारी और लॉकडाउन के बीच अब रुलाने लगा है सरसों तेल और रिफाइन, आसमान छू रही है कीमतें। जी हाँ, लॉकडाउन की इस मार से फिर एक बार खाने पीने की सामान और पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ने लगे हैं। हर घर में उपयोग किए जाने वाले सरसों तेल के दाम में बेतहाशा वृद्धि हो गई है। तेल के बढ़े हुए दाम के कारण अधिकांश रसोई घरों में तेल बाहर होता जा रहा है। पाँच लीटर तेल का मूल्य जहां पहले चार सौ चालीस रुपये था, वहीं अब इसका मूल्य बढ़कर आठ सौ रुपये हो गया है। इतना ही नहीं, पेट्रोल डीजल की भी दाम आसमान छू रही है। महंगाई की मार झेल रही महिलाओं ने खाद्य पदार्थों में तेल का उपयोग कम कर दिया है। बड़ी खबर, मुजफ्फरपुर में मास्क नहीं पहनने वालों पर आज से एफआईआर, बगैर काम के गाड़ी लेकर निकलने वालों से वसूला जाएगा मोटा जुर्माना। जी हां, बिहार के मुजफ्फरपुर जिले में कोरोना संक्रमण तेजी से फैल रहा है, हर दिन मौत हो रही है। इसके बावजूद लोग बेपरवाह है। मास्क के इस्तेमाल और सोशल डिस्टेंसिंग के पालन की अनदेखी की जा रही है। चालान कर जुर्माना वसूलने के बाद भी लोग इसे गंभीरता से नहीं ले रहे हैं। अब इस लापरवाही पर पुलिस सख्त कार्रवाई करेगी। आज से बिना मास्क के पकड़े जाने पर एफआईआर दर्ज होगी। इस संबंध में सोमवार को एसएसपी जयकांत ने निर्देश जारी किया है। इसके मुताबिक पुलिस जांच में यदि कोई शख्स बगैर मास्क के पकड़ा जाता है तो उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी। साथ ही बगैर काम के शहर में वाहन लेकर निकलने वालों से मोटा जुर्माना वसूला जाएगा। बिहार में स्वास्थ्य कर्मियों के 50 लाख के बीमा की अवधि छह माह बढ़ी, नीतीश सरकार का निर्देश। जी हां, बिहार में कोरोना संक्रमण काल में स्वास्थ्य कर्मियों के 50 लाख रुपए की अवधि 180 दिन के लिए बढ़ा दी गई है। स्वास्थ्य विभाग ने इस संबंध में सभी जिलों और सभी मेडिकल कॉलेज अस्पतालों और अन्य स्वास्थ्य संस्थानों के प्राचार्य और अधीक्षकों को इसकी जानकारी दी है। वह इस संबंध में आवश्यक कार्रवाई करने का निर्देश भी दिया है। शादी के कुछ घंटे बाद ही दुल्हन की मौत, डोली की जगह उठी अर्थी, दूल्हे ने दी मुखाग्नि। जी हां, बिहार के मुंगेर में दिल दहलाने वाली घटना हुई है। जिले के तारापुर प्रखंड के अफजल नगर पंचायत के कुदिया गांव में शादी की खुशियां उस समय मातम में बदल गई जब दुल्हन बनी निशा की अचानक तबीयत बिगड़ी और मौत हो गई। कुछ घंटे पहले ही उसकी मांग भरने वाले पति ने अर्थी को कंधा दिया और गंगा घाट लाया और मुख अग्नि दी। गांव वालों के अनुसार निशा कुमारी एक सप्ताह से सर्दी खांसी से पीड़ित थी। शादी की रात उसकी तबीयत अचानक बिगड़ गई और शादी के कुछ घंटे बाद ही उनकी मौत हो गई। और अंत की बड़ी खबर, बिहार सरकार ने यूपी के बॉर्डर पर गंगा में लगाया महाजाल, नदी में इकहत्तर सौ मिले तो दो राज्यों में दो दोषारोपण का गंदा खेल। जी हां, बक्सर के चौसा में गंगा नदी में इकहत्तर शव मिलने के बाद दो राज्यों बिहार और उत्तर प्रदेश में दोषारोपण का खेल शुरू हो गया है। बिहार सरकार ने गंगा नदी में मिले शवों की तहकीकात कराई है। आपको बता दें कि शवों की पड़ताल में बिहार सरकार को जानकारी मिली है कि ये लाशें बिहार के नहीं उत्तर प्रदेश के हैं। बिहार सरकार ने अब गंगा नदी में उत्तर प्रदेश बॉर्डर के पास महाजाल लगा दिया है ताकि अब उत्तर प्रदेश में लाश फेंके जाए तो वे बहकर बिहार में ना आए। आज के लिए आपका सवाल, अगर आप चाहते हैं कि पप्पू यादव को जल्दी से रिहा किया जाए तो आप कमेंट बॉक्स में रिलीज पप्पू यादव जरूर लिखें।